हाव रूफीक्स सैमसंग एस टैन एए हैंग और रिस्टार्ट प्राव्लेम नमस्कार दोस्तों सुआगर है अब सबीका तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर हैंग और रिष्टार्ट प्र प्रोब्लेम वहां जातें हैं तो आपके जो डिवाइस ही जाते हैं होने के बाद अपने आप रिश्टार भी हो जाते तो यह किस तरीके के प्रॉब्लेम है अज के वीडियो पर मैं आपको सॉलिशन बताने वाला हुई वीडियो को अंतक देखे, जो भी solution में आपको वताँ को उसको follow करे, आपका problem solved हो जाएगा, ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है, तो subscribe करते हुए बेल आइकोन को click करे, अगर आप online पैसा कमाना चाते हैं, तो video description पर आपको link म मिल जाएगा, किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message करें, तो चले दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों जो hang and restart problem है, ठीक है, तो उसको fix करने के लिए आपको सबसे पहले तो storage में से clean up करना होगा, storage को clean कीजे, और mobile पे कई सरे application से तो इसको delete कीज यूज कीजिए, इस से आपका जो RAM है वो खाली होगा, ठीक है, और कोई भी दोस्तों application जो की bad applications होगा, उनको भी delete कर दीजिएगा, bad application जैसे की कोई unknown website से install किया हुआ application, ठीक है, तो उनको delete कीजिए, और अपने space को free up कीजिए, उसके बार my files पे जाए, और यहाँ पी दोस्तो storage को free up कीजिए, ठीक है, जब storage आपका 40-30% empty हो जाएगा, तब आप अपनी mobile software को update करेंगे, ठीक है, mobile software को update करेंगे, mobile software update होने के साथ इसाथ, आपका problem solve हो जाएगा, ठीक है, तो hang और restart का जो issue है, आप इसी तरीके से fix कर सकते हैं, तो यह solution को आप follow करके देखे, problem solve हो जाना चा हो जाता ही, तो आच्छी बाद है, अगर इसके बाद भी problem आते हैं, तो आपको जाना है general management, reset and then factory data reset, ठीक है, factory data reset पे जाके आपको directly mobile reset कर देना है, जैसे reset करोगे, आपका problem solve हो जाएगा, तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने hang and restart problem को fix कर सकते हैं, तो जितना भी मैंने आप solution बताए हो दोस्तों, उसी को follow कीजेगा, तो आपका problem solve हो जाएगा, आपको कोई भी डिक करते हैं, बात में नहीं होगा, ठीक है, तो जो possible solution था, मैंने आपको वही बताए, तो आप भी उसी को follow कर लेना, उमीद करते हैं, आपको ये वीडियो पसने होगा, thanks for watching.